गेलोत मंत्री परिशित की बैठक में कई अहम फैसले नोप फरवरी से शुरू होगा विधान सबास सत्र, कोरोना को लेकर संशोधित गाइडलाइन होगी चारी, राजस्थान एग्रो इंडस्ट्री, डेवलेप्मेंट बोर्ड के गठन को दी मन्जूरी सीम गेलोत आज बाड मेर को देंगे बड़ी सौगाते, कई विकास कारियों का करेंगे वर्चुल शिलान्यास, लोकारपन, एक सो बाड में करूड उपे की लागत से बनने वाले सुपर स्पेशलिटी अस्पताल का होगा शिलान्यास आजादी के अमरित मौत्साव से स्वर्णिम भारत के और कारिक्रम का आगाज आज पीम मोदी राष्टी अस्तर के साथ अभ्यानों का करेंगे वर्चुल इशु भारंब, आबुरोड की ब्रह्मा कुमारी संस्थान और संस्कुती मंत्राले का यायोज़ग नीट पीजी काउंसलिंग में EWS, OBC को आरक्षन का मामना सुप्रिम कोट आज चुनाए का फसला EWS, OBC को पुरूम में आरक्षन को लेकर मिली थी अंतरिम राहत जीनी सेना ने सीमा से भारती युवक को किया अगवा, अरुनाचल प्रदेश्ट से, लोकसबा सांसत तपीर गाउं ने केंदर से लगाई मदद की गुहार, 18 जनवरी के बताई जा रही पूरी घटना राजस्तान में लगातार बढ़ रहा, कोरूना का ग्राफ 24 घंटे में सामने आए 13,308 में नए पॉजिटिव केस, एक दिन में 12 कोरूना मरीजों की हुई मौत कर दो कर दो घटना है, को जान ए लाँ है को करेंदाने है, को भी इस में लगाई में लगाई में लिए। कर दो कि ईसे बताई जस्ताना मरीजों की यह चाहता है, को खड़गाई बढ़ हैं अ।